भगवान ना करे कि आपके आपके किसी परिवार के साथ ये सिचुएशन हो, लेकिन अगर आपकी किसी से लड़ाई हो जाती है, कोई आप पे अटैक कर देता है, आपको अगर कोई इंजरी या चोट आ गई, तो जब आप पुलिस को फ़ोन करते हो तो पुलिस सबसे पहले आपको हॉस्पिटल लेके जाती है और वहाँ एक MLC बनती है जिसे बोलते हैं Medico legal certificate. और जनरली क्या होता है कि पुलिस वाले उसकी कॉपी अपने साथ लेके चले जाते हैं और आपको उसकी कॉपी नहीं देते हैं। But it is a very important document, क्योंकि इसमें दो तीन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें मेंशन होती हैं। एक तो चोट आपके बॉडी के किस पार्ट पे लगी है, आपको क्या ट्रीटमेंट रेफर किया गया है, और तीसरा कि उस चोट का जो इंजरी है उसका नेचर क्या है, यानी सिंपल है, ग्रीवियस है। और मेजॉरिटी केसेस में सिर्फ इस MLC के बेस पे डिसाइड होता है कि जो एफआईआर है उसमें सेक्शन कौन सा लगेगा, यानी सिंपल हर्ट लगेगा, ग्रीवियस हर्ट लगेगा या फिर अटेम्प्ट टू मर्डर। तो MLC आपके पास ना होने की वजह से आपका कोर्ट में शुरुआत में बहुत टाइम वेस्ट हो जाता है उस MLC की कॉपी कोर्ट के अंदर मंगवाने में। अगर आपके साथ ऐसा कुछ हो जाता है तो आपको ऑन the spot जब भी MLC बनती है उसकी copy as a right receive करनी है। आपके साथ अगर कोई है तो आप उसको हैंड ओवर करें या फिर इसे स्कैन करके किसी ड्राइव पे अपलोड कर लें, क्योंकि इसके दो बेनिफिट होंगे। एक, अगर आपको एक्शन लेना पड़ जाता है तो उस सिचुएशन में आपका जो टाइम है कोर्ट में वो वेस्ट नहीं होगा MLC की कॉपी मंगवाने के लिए। और दूसरा, अगर MLC की कॉपी आपके पास है तो आपके केस में ऑपोजिट पार्टी या पुलिस के द्वारा मैनिपुलेशन के चांसेस भी खत्म हो जाते हैं।